हेलो स्टूडेंट्स, तो 10thphysics chapter ELECTRICITY का नेक्स्ट लेक्चर, और इससे पिछले लेक्चर में हमने पढ़ा था ELECTRICITY क्या होती है, चार्ज क्या होता है, चार्ज की प्रॉपर्टी क्या होती है, करंट क्या होता है, पोटेंशियल क्या होता है, पोटेंशियल होता है, पोटेंशियल डिफरेंस होता है, ठीक है। तो ये कंसेप्ट हम अपने पिछले लेक्चरों में कंप्लीट कर चुके थे यहाँ तक, ठीक है। और इसके हमने बहुत सारे, अ, फॉर्मूले पढ़े थे यहाँ तक। तो आज हम थोड़ा सा इस जितनी भी वीडियो बनाए हैं उनको थोड़ा सा रिवाइज करते हैं इसमें, और उसके साथ ही हम NUMERICALS भी यहाँ पर सोल्व करते हैं, ठीक है, ताकि आपका ये जो कंसेप्ट, पिछले जितने भी कंसेप्ट हैं वो सब क्लियर हो जाएं। और पिछली वीडियो को जरूर देख कर आएँ ताकि आपको पता चले कि भाई पोटेंशियल क्या होता है, कैसे पोटेंशियल फाइंड करते हैं, करंट क्या होता है, चार्ज की प्रॉपर्टी क्या होती है, क्वांटाइजेशन ऑफ क्या होता है, चार्ज कैसी क्वांटिटी है। तो आज उन सबके ऊपर जितने भी बोर्ड्स क्वेश्चन हैं और अदर क्वेश्चन हैं वो हम सोल्व करते हैं। तो स्टार्ट करते हैं आज का वीडियो। तो 10thphysics, जैसे कि चा-, आप पता है ELECTRICITY, तो ELECTRICITY में हमने देखिए स्टार्टिंग में हमने क्या पढ़ा था, चार्ज पढ़ा था, ठीक है। तो जब भी हमने चार्ज की बात करी थी तो आपको समझ में आ रहा है कि चार्ज की बात करी थी तो हमने किसकी बात करी थी, हमने इलेक्ट्रॉन की बात करी थी, इलेक्ट्रॉन, ठीक है, क्योंकि हमारे पास चार्ज पार्टिकल दो कौन-कौन से हैं, इलेक्ट्रॉन और प्रोटॉन है। लेकिन प्रोटॉन आपको पता है कि न्यूक्लियस में बॉन्डेड होता है, वो तो कहीं जा नहीं सकता। इलेक्ट्रॉन इज फ्री, तो electron can transfer from one body to other body, और इसी को हम चार्ज बोलते हैं। तो इलेक्ट्रॉन के बारे में बात करते हैं और इसका, इसको हम ई से डिनोट करते हैं, ठीक है। अच्छा, इसके ऊपर चार्ज कितना होता है, 1.6 point six into ten to the power minus nineteen coulomb. Coulomb क्या है, is the unit of charge, ठीक है। जो कूलाम्स है वो चार्ज की यूनिट होती है। और चार्ज कैसी क्वांटिटी था, चार्ज स्केलर क्वांटिटी है, ठीक है। तो ये हमने चार्ज की प्रॉपर्टी पढ़ी थी यहाँ तक। अच्छा, चार्ज की और क्या प्रॉपर्टी होती है, चार्ज को थोड़ा सा पढ़ लेते हैं। चार्ज टू टाइप का होता है, पॉजिटिव और नेगेटिव। चार्ज कितने टाइप का होता है, टू टाइप का, पॉजिटिव और नेगेटिव। अच्छा, इनके बीच में फोर्स कैसी लगती है भाई, अगर सेम चार्ज हो इस तरह तो इनके बीच में जो फोर्स होती है वो रिपल्सिव होती है, और अगर ये अपोजिट चार्ज हो, नेगेटिव पॉजिटिव पॉजिटिव नेगेटिव, इस तरह से कैसे भी, तो इनके बीच में जो फोर्स होती है वो अट्रैक्टिव होती है, ठीक है। ये चीज़ पढ़ी थी हमने, चार्ज टू टाइप का होता है, इनके बीच में फोर्स होती है, इनमें इनके बीच जो फोर्स लगती है वो रिपल्सिव भी हो सकती है और आपकी अट्रैक्टिव भी होती है, it's depend on nature of charges, ठीक है। तो ये यहाँ तक क्लियर हो गया। इसके बाद पढ़ा था हमने चार्ज कंजर्वेटिव होता है, ठीक है, कंजर्वेशन ऑफ चार्ज।
कंजर्वेशन ऑफ चार्ज। तो कंजर्वेशन ऑफ चार्ज का मतलब समझ रहे हो आप कि charge neither be created nor be destroy, ठीक है, charge neither be created nor be destroy, it can transfer from one body to another body. Simple सा मतलब होता है कि चार्ज जो होता है वो हम क्रिएट नहीं कर सकते, ना ही उसका हम लॉस कर सकते हैं। बस हमें करना क्या होता है कि चार्ज को एक बॉडी से दूसरी बॉडी पर ट्रांसफर कर देते हैं, तो इसको हम बोलते हैं कंजर्वेशन ऑफ चार्ज। इसके बाद पढ़ा था हमने additivity of charge. Additivity of charge का मतलब है कि चार्ज कैसी क्वांटिटी है भाई, चार्ज स्केलर क्वांटिटी है, इसका मतलब वेक्टर का तो कोई फॉलो करना नहीं है, तो चार्ज को हम सिंपली ऐड कर सकते हैं, यानी charge can be added algebraically. Algebraically का मतलब होता है चार्ज को हम, अ, विद साइन ऐड कर लें। अगर कोई सिस्टम है हमारा और उसके ऊपर नंबर ऑफ चार्जेस हैं, तो हमें नेट जो चार्ज निकालना है वो उन सबका सम होगा विद साइन। यानी अगर किसी सिस्टम के पास बहुत सारे चार्ज हों तो उनका अगर हम बोलें कि सिस्टम पर क्यू नेट कितना है, तो हम उसे बोलेंगे Q one plus Q two plus Q three so on Q on, ठीक है, क्यू एन। लेकिन क्या रखना है, विद साइन रखना है, बस ये चीज याद रखनी है। यानी नेगेटिव है तो नेगेटिव के साथ लेना, पॉजिटिव है तो पॉजिटिव के साथ, और उनको ऐड करना है, जो बचे वो आपका क्यू नेट हो जाएगा, ठीक है। कंजर्वेशन का, additivity of charge, two type, force. एक और इंपॉर्टेंट प्रॉपर्टी होती थी इसके अंदर कि charge can be transfer in the number of integral, ठीक है। जो चार्ज ट्रांसफर होता है वो नंबर ऑफ इंटीजर्स में होता है। इंटीजर्स का मतलब होता है कि चार्ज जो ट्रांसफर हो सकता है वो 1 2 3 4 5 10 100 1000 मिलियंस बिलियंस ऐसे ट्रांसफर हो सकता है। आपसे बोले कि टेन बाई थ्री, ठीक है, ट्वेंटी बाई थ्री, ऐसा कोई चार्ज आपका क्रिएट हो सकता है, वन बाई थ्री, तो ऐसा चार्ज ट्रांसफर नहीं हो सकता है, क्योंकि सिंपल सा मतलब है कि चार्ज जो ई है उसकी वैल्यू होल नंबर में ही आएगी, रेशो में नहीं आ सकती है। क्यों नहीं आ सकती है? क्योंकि रेशो में आने का मतलब है, रेशो में आने का क्या मतलब है कि हमें इलेक्ट्रॉन को तोड़ना पड़ेगा, और electron is the smallest particles, भाई इलेक्ट्रॉन को बहुत स्मॉलेस्ट पार्टिकल्स हम उसे देख ही नहीं सकते, तो अगर हम किसी चार्ज को देख ही नहीं सकते तो उसको तोड़ना इम्पॉसिबल है। तो इसका मतलब है कि चार्ज जो होता है वो होल नंबर में ही ट्रांसफर होगा, यानी 1 इलेक्ट्रॉन, 2 इलेक्ट्रॉन्स, 10 इलेक्ट्रॉन्स, ऐसे कभी भी बोलना लाए आधा इलेक्ट्रॉन यानी half electron can be transfer, तो दैट इज नॉट पॉसिबल। तो इस प्रॉपर्टी को हम बोलते थे क्वांटाइजेशन ऑफ चार्ज, ठीक है। और इसका फॉर्मूला होता था Q is equal to plus minus N E. क्या होता था? Q equals to plus minus N E. यहां पर Q क्या होता है? चार्ज होता है, N क्या होते हैं? नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन, और E होता है चार्ज ऑफ ईच इलेक्ट्रॉन।
ठीक है, तो ये जो चीज़ थी इससे हम चार्ज के बारे में पूरी प्रॉपर्टी पढ़ लेते थे, जो आपको मैंने एक रिमाइंड करा दिया, भाई रिमाइंडर लेक्चर है हमारा, तो मैंने आपको सब चीज़ बता दिया है कि इसमें क्या-क्या पढ़ना था हमें, तो ये सब चीज़ हम पढ़ चुके हैं, ठीक है। अच्छा, इसके बाद इसके बाद हमने पढ़ा पोटेंशियल। तो पोटेंशियल या पोटेंशियल डिफरेंस क्या होता है, तो हमने पढ़ा था कि पोटेंशियल डिफरेंस होता है V is equal to W upon Q, V is equal to W upon Q। Reality में पोटेंशियल कुछ नहीं होता है, पोटेंशियल तो एक सिंगल पॉइंट के लिए बोलते हैं, ये रियलिटी में क्या होता है, पोटेंशियल डिफरेंस होता है, ठीक है। तो यानी अगर पोटेंशियल डिफरेंस का मतलब होता है अगर दो पॉइंटों के बीच में कोई पोटेंशियल हो तो हम लिखेंगे V A minus B B is equal to W upon Q, और ये डब्ल्यू भी क्या है, ये वर्क डन है बाय एक्सटर्नल फोर्स, ठीक है। ये है आपका पोटेंशियल का formula, V is equal to W upon Q। इसकी यूनिट क्या हो जाएगी, जूल, और इसकी यूनिट क्या हो जाएगी, कूलाम। तो इसकी यूनिट हो गई पोटेंशियल की यूनिट जूल पर कूलाम, या फिर हम इसको वोल्ट बोलते हैं, ठीक है, इसको हम क्या बोलते हैं, वोल्ट। और ये भी कैसी क्वांटिटी है, ये भी स्केलर ही क्वांटिटी है। तो पोटेंशियल इस तरह से निकालना होता है हमें। अब इसमें भी क्वेश्चन आ जाते हैं, वी डब्ल्यू क्यू, किसी पर भी क्वेश्चन पूछ सकता है आपसे। तो ये था हमारा सेकंड लॉजिक। अच्छा, पोटेंशियल को हमने पढ़ा था कि भाई पोटेंशियल को मेजर किससे करते हैं, तो पोटेंशियल को वोल्ट मीटर से मेजर करते हैं, ठीक है। पोटेंशियल को किससे मेजर करते हैं, वोल्ट मीटर से। वोल्ट मीटर क्या है, एक हाई रेजिस्टेंस डिवाइस है, हाई रेजिस्टेंस डिवाइस है। और सर्किट में कैसे लगाना होता है, तो सर्किट में हम इसे पैरेलल लगाते हैं, ठीक है। अगर सर्किट में आ जाए इस तरह से तो हम इसे सर्किट में पैरेलल लगाते हैं। तो ये चीज़ रखनी थी पोटेंशियल में। अच्छा जी, <coughs> इसके बाद, इसके बाद हमने पढ़ा था करंट, कि करंट क्या होता है। जब चार्ज, अब तो करंट को हम सीधे सिंपल सिंपल समझें, the rate of flow of charge, the rate of flow of charge is called current, ठीक है। The rate of flow of charge is called current. इसकी यूनिट क्या हो गई, कूलाम पर सेकंड, यानी आपका जो चार्ज है वो कूलाम में होना चाहिए, टाइम सेकंड में होना चाहिए, और लेकिन इसकी यूनिट जो आप ज़्यादा समझेंगे वो होगी एम्पियर, ठीक है। तो I equal to Q by T, coulomb per second, और इसको हम एम्पियर। कैसी क्वांटिटी है, तो रियलिटी में तो हम इसको अब अगर आपके पास दो ही ऑप्शन है स्केलर और वेक्टर, तो ये स्केलर क्वांटिटी मानते हैं, अदरवाइज ये टेंसर क्वांटिटी है, ठीक है। कौन सी क्वांटिटी है, टेंसर।
और अगर टेंसर ऑप्शन नहीं है, स्केलर वेक्टर है, तो फिर ये स्केलर क्वांटिटी है। तो क्लियर है I is equal to Q by T. वो अभी हम क्वेश्चंस कराएँगे, आपको बता देंगे क्या क्या है इसका। तो टेंसर और स्केलर, ठीक है, तो टेंसर क्वांटिटी है या फिर अगर ऑप्शन नहीं है तो फिर ये स्केलर क्वांटिटी है। तो यहाँ तक हम ये चीज़ क्लियर कर चुके थे। उसके बाद हमने सर्किट बनाना सीखा था, सिम्बल्स, तो सर्किट बना सकते हैं। तो अब हम ये आपके ये क्वेश्चन, आपके जो फॉर्मूले हो गए, हमारे पास फॉर्मूले हो गए, देखिए V is equal to W upon Q, I is equal to Q by T और Q is equal to N E, ठीक है। तो हमारे NUMERICALS आ जाते हैं इनमें, और ऐसा नहीं है कि NUMERICALS इसी बेस पर आएगा, NUMERICALS कॉम्बिनेशंस में भी आ जाते हैं। तो हम यहाँ से NUMERICALS करते हैं हम, ठीक है, कुछ NUMERICALS करते हैं ताकि ये और भी क्लियर हो जाए। तो फर्स्ट क्वेश्चन लेते हैं, find number of electron in 5 coulomb charge. आपसे पूछा कि 5 कूलम चार्ज में कितने इलेक्ट्रॉन्स होते हैं। तो देखिए आपको Q मिल गया है गिवन यहाँ पर, Q is equal to 5 coulomb. E की वैल्यू आपको पता ही होती है, भाई इलेक्ट्रॉन के बारे में पूछ रहा है तो इलेक्ट्रॉन का चार्ज हमें पता होना चाहिए, 1.6 point six into ten to the power minus nineteen. क्या निकालना है हमें, एन निकालना है, तो कौन सा फॉर्मूला लगेगा, फॉर्मूला लगेगा Q is equal to N E, so N is equal to Q by E. Q कितना है, 5 है, E कितना है, 1.6 point six into ten to the power minus nineteen. अब हम इसे सोल्व कर सकते हैं, तो ten to the power nineteen power ऊपर आ जाती है तो नेगेटिव होती है तो पॉजिटिव हो जाएँगी, और ये हो गया फाइव अपॉन वन पॉइंट सिक्स। तो फाइव अपॉन वन पॉइंट सिक्स को आपको सोल्व करना है, तो देखिए कैसे सोल्व करेंगे, देखते हैं इसमें। तो पॉइंट हटा लेते हैं, फिफ्टी अपॉन सिक्सटीन, ठीक है, fifty upon sixteen into ten to the power nineteen. अब ये देख लेते हैं कि कोई इलेक्ट्रॉन ऐसा तो नहीं है कि जो रेस्ट में, यानी इस डिवाइड करने पर कुछ रेस्ट तो नहीं बच रहा। पॉइंट का मतलब ये नहीं होता कि पॉइंट ऐसे पॉइंट तो हो सकता है रेस्ट ना बचे कोई भी, ठीक है, यानी पूरा पूरा डिवाइड हो जाए तो पॉसिबल है। अगर पूरा पूरा डिवाइड नहीं हो रहा तो फिर ये चार्ज पॉसिबल नहीं होता है। देखिए फिफ्टी अपॉन सिक्सटीन, तो इसे हम कितने से, इसको हम 2 से डिवाइड कर लें, तो इसका मतलब हम लिख सकते हैं ट्वेंटी फाइव अपॉन एट।
लिख सकते हैं नहीं भाई, twenty five upon eight into ten to the power nineteen. तो एट की डिवाइड कर ले हम ट्वेंटी फाइव में, तो एट की डिवाइड कर सकते हैं। देखिए चलिए यहाँ करके देख लेते हैं, एट से डिवाइड करते हैं, ये क्या पू-, एक पूरा डिवाइड होता है नहीं होता। तो एट थ्री जा twenty four, that is one carry, point लगाएँगे, जीरो बढ़ाएँगे, यहाँ जीरो बढ़ गया, सॉरी यहाँ जीरो बढ़ाएँगे, एट वन जा एट, दैट इज टू, फिर जीरो, एट टू जा सिक्सटीन एंड फिर फोर, दैट इज एट फाइव जा फोर्टी। क्या पू-, कुछ रेस्ट बचा है, कुछ रेस्ट नहीं बचा, इसका मतलब ये सही है, चार्ज पॉसिबल है। तो इसको हम लिखेंगे कितना चार्ज हो जाएगा, वो सॉरी कितने इलेक्ट्रॉन्स हो जाएँगे, three point one two five into ten to the power nineteen electrons हमारे फाइव कूलम चार्ज में मिलेंगे। ठीक है, तो ये था इसका प्रोसेस। क्वांटाइजेशन के कोई भी क्वेश्चन आ जाए तो आप इजीली सोल्व कर सकते हैं। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन करते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है find the work done, find the work done in, find the work done in moving charge, find the work done in moving charge of five coulomb, ठीक है, five coulomb from a point, from a point of two twenty volt to another point two thirty volt. ठीक है, तो ऐसे दे दिया और आपसे पूछ लिया कि भाई वर्क डन निकालना है, तो बहुत सिंपल है। तो हमें देखिए पोटेंशियल का डिफरेंस मिला है, मैं ये बोला था ना कि पोटेंशियल का डिफरेंस होता है, जो V है रियलिटी में ये चेंज ऑफ पोटेंशियल होता है, ऐसे लिख सकते हैं या लिख सकते हैं B A minus B B, यानी B final minus B initial. ठीक है, तो देखिए फाइनल कितना है, टू थर्टी है, भाई लास्ट में कितना है 230, पहले कितना था 220, तो पोटेंशियल का डिफरेंस कितना हो गया 10 वोल्ट। पोटेंशियल का डिफरेंस हो गया 10 वोल्ट, यानी ये जो V की वैल्यू है वो है आपकी 10 वोल्ट। ये किसकी वैल्यू है, ये Q की वैल्यू है, दैट इज 5 कूलाम। फाइंड क्या करना है, W फाइंड करना है। तो अब तो आसान हो गया। अब कौन सा फॉर्मूला लगाएंगे, ये वाला फॉर्मूला लगाएंगे। तो क्या होगा, ये V is equal to W upon Q, लेकिन हमें निकालना है W, तो W is equal to V into Q, भाई क्रॉस मल्टीप्लाई करोगे तो कैसे आ जाएगा, तो V, W is equal to V into Q। V कितना आया आपका 10 वोल्ट और Q कितना है 5, 5 ही है, तो 10 5 जा 50, और क्या यूनिट होती है, जूल यूनिट होती है। तो इस तरह से हम इजीली क्वेश्चन सोल्व कर सकते हैं। और देखिए question, how much energy transferred, how much energy transferred by a 12 volt, ठीक है, by a 12 volt power, 12 volt power supply, 12 volt power supply to each coulomb, ठीक है, to each coulomb of charge, to each coulomb of charge which is moving in a circuit, ठीक है। तो देखिए हाउ मच एनर्जी, एनर्जी क्या होती है W, भाई एनर्जी क्या होती है W, तो W हमें फाइंड करना है। ये V हो गया, power supply to each coulomb, each coulomb का मतलब समझ रहे हो ना, ईच कूलाम का मतलब Q की वैल्यू क्या है 1 कूलाम। तो बहुत सिंपल हो गया। देखो इस बार V मिल गया, Q मिल गया, W पूछा है, तो फिर वही question, V is equal to W upon Q, so W is equal to V into Q, V कितना है 12 और Q कितना है 1, तो सिंपल आंसर हो गया 12 जूल। क्लियर है, ठीक है। तो बस कुछ नहीं करना, बस लैंग्वेज पढ़ना है, उसके बाद देख लेना है क्वेश्चन में क्या गिवन है और क्या हमें फाइंड करना है। और देखिए questions, what is the potential difference, What is the potential difference between the, between the terminal of battery, terminal समझते हो ना, बैटरी में जो टर्मिनल होते हैं यानी पॉजिटिव नेगेटिव, उनको हम टर्मिनल बोलते हैं, उन्हीं के बीच में पोटेंशियल डिफरेंस होता है वो। तो वही पूछ रहा है what is the potential difference between the terminals of a battery when 250 joule work done by, charge ले लीजिए आप 20 कूलम चार्ज, 20 कूलम चार्ज, ठीक है। तो व्हाट इज पोटेंशियल डिफरेंस, यानी आपको समझ में आ रहा है क्या फाइंड करना है, वी फाइंड करना है व्हेन 250 जूल, यानी W गिवन है, Q गिवन है, तो फॉर्मूला फिर वही आ गया हमारा V is equal to W upon Q। तो इस बार तो V ही पूछा है, तो W लिख लीजिए twen-, eh, 250, this is 20, और इससे 2 से काट दीजिए, 2 से डिवाइड करेंगे तो कितना हो जाएगा 12.5 वोल्ट, ठीक है। तो क्वेश्चन बहुत सिंपल है, क्वेश्चन में कोई प्रॉब्लम नहीं होती, बस वैल्यू रखनी है आपको, और बस न्यूमेरिकल का एक ही फंडा होता है न्यूमेरिकल सोल्व करने का। सबसे पहले हमें क्या करना, चेक करना है कि हमें गिवन वैल्यू क्या क्या है, फर्स्ट चीज, ठीक है। तो NUMERICALS का सिंपल फंडा समझ लीजिए क्या करना होता है हमें, कि सबसे पहले क्या क्या गिवन है, सिंपल सा मतलब गिवन थिंग्स को लिखते हैं, आफ्टर दैट फाइंड क्या करना है, क्लियर है, गिवन क्या है, फाइंड क्या करना है, कौन सा फॉर्मूला यूज होगा, सिंपल है, क्लियर हो गया। बस इसके साथ एक चीज और याद रखना है कि उसमें जो गिवन, जो गिवन प्रॉपर्टी है, गिवन जो क्वांटिटी है, उनको कहीं हमें चेंज तो नहीं करना। चेंज का मतलब होता है कि कोई चीज़ हो सकता है उसकी यूनिट चेंज कर रखी हो हमने, जैसे टाइम हमें चाहिए सेकंड में और टाइम मिल जाए वहाँ मिनट में, तो क्या करना पड़ेगा, टाइम को सेकंड में कन्वर्ट करना है। क्लियर है, बस ये चीज़ रखनी है और क्वेश्चन NUMERICALS तो हम इजीली सोल्व कर सकते हैं, ठीक है। तो और देखते हैं एक दो क्वेश्चन, देखो मैं कराता हूँ आपको। आपसे पूछेंगे जैसे find the number of electron, find the numbers of electron Find the number of electrons in 1 ampere current, 1 ampere current flow in 5 second in a circuit. ठीक है, यानी एक सर्किट है जिसमें 5 सेकंड के लिए कितना करंट फ्लो हुआ है, 1 एम्पियर। आपसे पूछे कितने इलेक्ट्रॉन फ्लो हो गए, तो अब देखिए हमें क्या पता है, हमें एक तो करंट पता है I is equal to 1 ampere, और क्या गिवन है, एक टाइम गिवन है हमारे पास 5 सेकेंड। क्लियर है। अच्छा, करंट का फॉर्मूला क्या होता है, करंट का फॉर्मूला है I is equal to Q by T. तो बहुत सिंपल सा समझ में आ रहा है, क्या हम यहाँ से Q निकाल सकते हैं, Q is equal to I T, क्योंकि हमें I और T दोनों चीज़ें हैं, तो यहाँ Q आ जाएगा आपका, तो Q निकाल लीजिए, कितना हो गया 1 इंटू फाइव यानी 5 कूलाम चार्ज, 5 कूलाम चार्ज आ गया समझ में। लेकिन पूछ क्या रहा है, चार्ज पूछ रहा है कुछ और पूछ रहा है, ये तो नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन पूछ रहा है। कोई बात नहीं, नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन के लिए हम क्या फॉर्मूला यूज करते हैं, Q is equal to N E, so N is equal to Q by E. Q कितना 5, E की वैल्यू आपको पता ही है 1.6 point six into ten to power minus nineteen. तो ये क्वेश्चन तो बिल्कुल अभी सोल्व करा है जस्ट। कितने इलेक्ट्रॉन आए थे आपको याद हो तो 3.125 into ten to the power minus ten to the power nineteen electron. ठीक है, तो यही इलेक्ट्रॉन आए थे, वो सॉल्यूशन करा तो ये वैल्यू एक सेम आ गई। तो इस तरह से भी हम क्वेश्चन सोल्व कर सकते हैं। ठीक है, यही नहीं है कि केवल यही गिवन वैल्यू है तो इससे करना है। क्यू की वैल्यू आई टी, क्यू की वैल्यू एन ई भी पुट कर सकते हैं यहाँ पर, क्यू की वैल्यू एन ई भी पुट होगी तो अगर पूछा हो तो सिंपल सा मतलब है। तो NUMERICALS हमें इसी तरह से सोल्व करने हैं, तो प्रैक्टिस करते रहें। ठीक है, प्रैक्टिस करेंगे तो सिंपल है कि आपके जो मार्क्स हैं वो फुल आएंगे। और इसी तरह से चैनल को लाइक सब्सक्राइब करें और जुड़े रहें चैनल के साथ, हम आपके साथ हमेशा जुड़े रहेंगे। All the best.